हेलो, कैसे हैं आप लोग? आज मैं Tandoori momos बनाने जा रही थी तो सोचा आप लोगों के साथ मैं भी इस रेसिपी को शेयर करूँ। ये momos घर का ही बनाया हुआ है, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है momos घर पे कैसे बनाते हैं, तो आप वहाँ जा कर के ज़रूर देखिए momos ki recipe, वेज और नॉन वेज दोनों रेसिपी मैंने डाला है। तो चलिए Tandoori momos बनाना स्टार्ट करती हूँ। ऑयल रखा है मैंने हीट होने के लिए, ये हीट हो चुका है और इसे momos को हमें सेलो फ्राई करना है। तो एक बार में जितना momos आ सके उतना momos डाल देंगे और इसे हल्का सा फ्राई करके निकाल लेंगे। momos फ्राई हो गया है तो इसे निकाल ले रही हूँ मैं, बस इससे ज़्यादा नहीं करना है फ्राई हमें। सभी momos को फ्राई करके मैंने निकाल लिया है। तो चलिए इसके लिए तंदूरी मसाला बनाना स्टार्ट करती हूँ। हाफ़ टी स्पून मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून कस्तूरी मेथी, थोड़ा सा हाथ से इस तरह से रगड़ करके डालेंगे। One pinch orange food colour, half teaspoon अदरक लहसुन का पेस्ट और टू टीस्पून भुना हुआ बेसन, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला और half teaspoon black pepper powder, half teaspoon काला नमक, हाफ़ टी स्पून नॉर्मल नमक और दो टीस्पून गाढ़ा वाला दही लेना है। इन सब चीज़ को अच्छे से मिक्स करेंगे। टू टीस्पून रिफाइन ऑयल डाल रही हूँ या सरसों का भी ऑयल डाल सकते हैं आप। तो सभी चीज़ को अच्छे से मिक्स कर लिया है। आधा शिमला मिर्च लिया है और आधा प्याज, जिसे मैंने इस तरह से क्यूब में कट करा हुआ है। तो इसे भी मिक्स करेंगे मसाले के साथ में और जो फ्राई किया हुआ हमारा momos है वो सारा डाल करके हल्के हाथ से इसे मिक्स कर लेंगे। आराम से करेंगे कि टूटे नहीं। सबसे पहले शिमला मिर्च डालेंगे, उसके बाद एक प्याज, फिर एक सीख के अंदर में जितना momos आ सके उतना momos डालना है। ये प्याज और शिमला मिर्च होल्डिंग का काम करेगा, momos को इधर उधर लुढ़कने नहीं देगा। ये आराम से जब भी हम लोग इसका ग्रिल करेंगे तो आराम से ये ग्रिल हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने रेडी किया है एक सीख को और सभी सीख को इसी तरह से रेडी कर ले रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनता है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप लोग। और ये जो मसाला बचा है इसे रखना है, बाद में इसे यूज़ करेंगे। तो गैस को ऑन कर दे रही हूँ मैं और इसके ऊपर मैं इस तरह से सीख को पकड़ के सभी साइड से ग्रिल कर लेंगे। या तो दो सीख पकड़ लीजिए, दोनों हाथ से इस तरह से घुमा घुमा करके कर लीजिए, या एक सीख। तो इसी तरह से सभी momos को मैं ग्रिल कर ले रही हूँ। सारा momos ग्रिल कर लिया है मैंने। तो एक पैन चढ़ाया है, इसमें छोटा सा टुकड़ा डाला है बटर का, इसे मेल्ट करेंगे। और ये जो बचा हुआ मसाला हमारा था वो सारा मसाला इसमें डाल करके एक मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे।
ये भुन चुका है तो इसमें मैं थ्री टीस्पून के करीब अमूल फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। गैस को बंद कर दिया है मैंने और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से। थोड़ा सा पानी डालूँगी और इसे थोड़ा सा लूज़ करेंगे। अभी गैस को ऑन कर दिया है और सारा momos इसमें डाल दूँगी। सारा momos डाल दिया है मैंने और इसे हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। तो ये बन कर के रेडी हो चुका है। ज़रूर ट्राई कीजिए आप लोग। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट्स करें। जो लोग नए हैं मेरे चैनल पर, अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करें। तो लीजिए, मैंने सर्व कर दिया है momos को। गर्मा गर्म Tandoori momos बन करके रेडी है। ऊपर से जो हमने सॉस बना करके रखा था बचे हुए मसाले से, वो डाल देंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल दिया है। तो ट्राई कीजिए और एंजॉय कीजिए।